नमस्कार दोस्तों, Kiran mom blogs में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके लिए एक नई रेसिपी लेकर आ गई हूँ। तो मैं आपके लिए लेकर आई हूँ आज मटर पनीर की सब्ज़ी जो झटपट तैयार होकर बन जाती है। मैं मेहमानों के लिए खाना बना रही हूँ तो मैं इस पनीर को फ्राई कर लूँगी। डीप फ्राई करने के बाद ही मैं इसकी सब्ज़ी बनाऊँगी। तो बस मैं यहाँ सारे पनीर को गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर रही हूँ। पनीर ऑलमोस्ट फ्राई हो चुके हैं और अब मैं इन सारे को निकाल कर अलग से रख लूँगी। अब मैंने उसी कढ़ाई में तेल गरम कर लिया है। तेल अच्छे से गरम होने के बाद मैं इसमें तड़के के लिए ज़ीरे का यूज़ करूँगी। तो मैं इसमें ज़ीरा डाल रही हूँ। मैं कम से कम दो चम्मच के करीब ज़ीरा डालूँगी। काफ़ी छोटा चम्मच है तो उसी चम्मच से मैं दो चम्मच के करीब ज़ीरा डाल दूँगी। जैसे ही ज़ीरा कड़कने लगेगा तो मैं इसमें कड़ी पत्ता डाल दूँगी। तो बस मैंने यहाँ पे कड़ी पत्ता भी ले लिया है। अब ये ज़ीरे कड़कने लगा है। अब मैं इसमें कड़ी पत्ता डाल दूँगी। बस अब कड़ी पत्ता भी कड़कने लगा, मतलब कड़ी पत्ते का भी कलर चेंज हो चुका है। अब मैं इस स्टेज पे यहाँ कटे हुए प्याज डाल दूँगी, जो कि मैंने बारीक काट कर रख लिया था ऑलरेडी। तो मैं इसको भी मिक्स कर लूँगी। सब कुछ गोल्डन ब्राउन होने तक मैं भूनूँगी। हमें इसे भूनना कहते हैं, अच्छे से फ्राई कर लूँगी। तो बस अब मैंने इसमें प्याज डाल दिए हैं। प्याज को चलाऊँगी अच्छे से। प्याज का कलर जैसे ही गोल्डन ब्राउन होगा तो मैं इसमें और मसाले डालूँगी। अभी थोड़ा सा प्याज का कलर गोल्डन ब्राउन हो चुका है इसमें और प्याज को अच्छे से पकाने के लिए मैं इसमें थोड़ा सा नमक डाल दूँगी। बस मैं अब प्याज को दो मिनट और फ्राई करूँगी। प्याज का कलर गोल्डन ब्राउन हो चुका है। बस दो मिनट और फ्राई करके मैं इसमें एक पेस्ट डालूँगी। ये पेस्ट मैंने बनाया है जो मैंने टमाटो प्यूरी का बनाया है, इसके अंदर टमाटर है, लहसुन है, लहसुन की चार कलियाँ हैं और दो मिर्च है। इसका मैंने ऑलरेडी पेस्ट बनाकर पहले से ही रख लिया था, जो मैंने आपको वीडियो में नहीं दिखाया है। मैं वो पेस्ट डाल दूँगी और उसके साथ नमक और हल्दी डाल दूँगी। याद रखिए, नमक हमने पहले भी डाला है तो नमक डालते वक्त आप थोड़ा सा ध्यान रखिए, क्योंकि ये क्विक मैंने बहुत जल्दी बनाकर तैयार किया है, इसलिए मैं सारे मसाले जल्दी से ही इसमें डाल दूँगी। तो मैंने हल्दी डाल दिया है, अब मैं इसमें मिर्च डाल दूँगी एक चम्मच के करीब। ये मैं लोगों, बड़े लोगों के लिए बना रही हूँ तो इसे मैं थोड़ा तीखा ही रखूँगी। बस मैंने इसमें हल्दी, मिर्च और नमक ऐड कर दिया है। अब इन सारे मसालों को मैं अच्छे से भूनूँगी। इसमें मैं थोड़ा सा गरम मसाला भी ऐड करूँगी। तो बस मैंने यहाँ पे डेढ़ चम्मच के करीब गरम मसाला भी ऐड कर दिया है। अब इन सारे मसालों को डालकर मैं अच्छे से इसे भूनूँगी। ये फटाफट से बन जाता है। बस मसाला भूनने में जितना टाइम लगता है उतना ही टाइम लगता है बस। तो मैं बस इसे फटाफट से तैयार कर लूँगी। बस मैंने यह अच्छे से भून कर रख लिया है।
अब मैं इसमें कस्तूरी मेथी भी साथ में ही डाल दूँगी। वैसे तो मैं और सब्जियों में कस्तूरी मेथी को ऑलरेडी भून कर रख लेती हूँ, फिर बाद में इसको डालती हूँ सब्ज़ी बन जाने के बाद। लेकिन इसमें मैं कस्तूरी मेथी इसी स्टेज पर डाल दूँगी। मसाले के साथ ही कस्तूरी मेथी को अच्छे से भून लूँगी। इससे भी अच्छा फ्लेवर आ जाता है और कस्तूरी मेथी को अलग से भूनना नहीं पड़ता है। बस मैंने यहाँ कस्तूरी मेथी डाल दिया है और अब इन सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर लूँगी। ये सब्ज़ी मात्र 10 मिनट में बनकर अच्छे से तैयार हो जाती है। कोई आपके घर आए और आपको बहुत जल्दी हो तो आप इस सब्ज़ी को डेफिनेटली ट्राई कीजिएगा, बहुत जल्दी झटपट बनकर तैयार हो जाती है। बस ये मसाला अच्छे से भुन चुका है। अब मैं इस स्टेज पे थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी ताकि ग्रेवी ज़्यादा थिक ना रहे। जितना भी आपको पानी ऐड करना है आप इसमें ऐड कर सकते हैं। मैं इस खाने को 10 लोगों के लिए बना रही हूँ तो मैं इसे पानी ज़्यादा ही डालूँगी और इसको अच्छे से बॉयल आने तक पकाऊँगी। तो मैंने इसमें पानी ऐड कर दिया है। अब मैं यहाँ पर, मैंने यहाँ पर मटर लिए हैं। ये फ्रोज़न मटर थे, इसको मैंने पानी में रखकर छोड़ दिया था। अब मैं इसे ऐड कर दूँगी। आप चाहे तो नॉर्मल मटर भी यूज़ कर सकते हैं। बस मैं इसे आ, मिक्स कर लूँगी अच्छे से और बॉयल आने तक इसे पकाऊँगी ताकि मटर भी थोड़े से पक जाए। बस इसमें अच्छे से बॉयल आ गया है और मैं दो चार मिनट के लिए और बॉयल आने दूँगी ताकि मटर कच्चे ना रहें। और ये अच्छे से पक चुका है। मैंने एक मटर निकाल कर चेक भी कर लिया है। अब इस स्टेज पे मैं ये पनीर के क्यूब्स इसके अंदर डाल दूँगी। आप चाहे तो पनीर वैसे भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं इस तरीके से डालती हूँ ताकि पनीर अलग-अलग दिखे। पनीर को ज़्यादा बॉयल करने से बिल्कुल ही पनीर मिक्स हो जाता है, जो कि बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। तो बस इसी तरीके से मैं सारा पनीर इसमें ऐड कर दूँगी और एक थोड़ा सा इसको ढक्कन लगा के रख दूँगी दो मिनट के लिए, ताकि अच्छे से एक बार बॉयल और आ जाए और ये सब्ज़ी बिल्कुल बनकर तैयार हो जाएगी। तो यहाँ पर अच्छे से बॉयल आ चुका है और ये पनीर की सब्ज़ी बिल्कुल अच्छे से बनकर तैयार हो चुकी है। कलर देख लीजिए कितना अच्छा आया है सब्ज़ी का। सब्ज़ी को बनने में सिर्फ 10 मिनट लगे, इससे ऊपर नहीं लगे हैं। और बस अब मैं इसको अलग से बर्तन में निकाल लूँगी सर्व करने के लिए। तो मैंने बस इसे अपने सर्विंग बोल में निकाल लिया है। आप इस सब्ज़ी को बहुत जल्दी फटाफट तैयार कर सकते हैं और इस सब्ज़ी को आप रोटी पराठे किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। खाने में तो बहुत अच्छा लगता ही है, बच्चों का तो पनीर फेवरेट भी होता है। तो ज़रूर बनाइए इस सब्ज़ी को और अच्छे अच्छे कमेंट और शेयर करना बिल्कुल ना भूलिए, लाइक कीजिए और मुझे मोटिवेट कीजिए। Thank for watching me.